हाय एवरीवन, मेरा नाम किशोर कुमार है। आज की इस क्लास के अंदर हम टाइप speed और डिस्टेंस के अंदर जो चैप्टर आता है मतलब उस पर आधारित जो प्रश्न होता है उसको देखेंगे। और इसके पहले एक क्लास करा दिए हैं जिसके अंदर मैंने आपको ये चीजें सारी चीजें सिखा दी थी कि भाई एवरेज इसकी एवरेज speed एवरेज speed का जितना भी सवाल था 2024 के अंदर पूछेगा सभी आपको कराए थे। और एक कराए थे कि भाई कभी भी किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर प्रति सेकंड जाना होता है, उस पर भी कुछ सारे सवाल आपको कराए थे। लेकिन वो चीजें आज भी जरूरत पड़ेगा, तो थोड़ा सा मैं आपको याद करा देता हूँ कि अगर कभी भी किलोमीटर प्रति घंटा में कोई चीजें हैं और इससे हमको मीटर प्रति सेकंड में जाना है कि भाई मेरे ये मीटर प्रति सेकंड में कितना होगा, तो हमको हमेशा हम गुना किससे करते हैं, पांच बटे अठारह से उस चीज को गुना कर देते हैं, ठीक है। और अगर हमें अगर हमें कभी भी मीटर प्रति सेकंड से यहाँ पर है और यहाँ से जाना है हमको कहाँ पर जाना है, किलोमीटर प्रति घंटा में जाना है, तो हम गुना करते हैं भाई अठारह बटे पांच से। इसका आज भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल होने वाला है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए रेल मतलब रेल को ट्रेन को पढ़ने के लिए कोई दो तीन जरूरी बातें होता है उसके पहले जानने के लिए, ताकि मैं आपको बता दूं सवाल बनाने में ताकि कोई तकलीफ ना हो। तो देखिए सबसे पहले एक आता है सापेक्ष गति। सापेक्ष गति यानी कि सापेक्ष चाल, ये क्या होता है, ये दो प्रकार से होता है, ठीक है। मतलब देखिए ये होता है एक विपरीत दिशा में और एक समान दिशा में। कैसे काम करता है मैं बता देता हूँ, बहुत आसान चीजें हैं, समान दिशा में और विपरीत दिशा में। सापेक्ष गति का मतलब क्या है कि अगर मान लेते हैं कि एक कोई ट्रेन इधर से आ रही है, ठीक है, इसका speed कितना है, मान लेते हैं कि 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, और एक ट्रेन इधर से आ रही है, ठीक है, दोनों एक दूसरे के विपरीत, तो ये किसमें कैटेगरी में आ रहा है, इसका मान लेते हैं कि रफ्तार 20 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। ये सापेक्ष गति का थोड़ा सा मैं बता रहा हूं। तो अगर मुझे सापेक्ष गति कहीं पर जरूरत पड़ेगा, जैसे ट्रेन के हर एक सवाल में आपको सापेक्ष गति ही लेना पड़ता है, चाल किसमें लेंगे, सापेक्ष चाल लेना पड़ता है, ठीक है। तो अगर कोई दो ट्रेन या दो कोई आदमी कोई भी रहे तो आमने सामने आएगा, मैं इधर से आ रहा हूं वो भी मेरे तरफ ही आ रहा है, तब हम सापेक्ष गति क्या करते हैं कि दोनों को क्या करते हैं आपस में जोड़ देते हैं, ठीक है, दोनों को क्या करते हैं जोड़ देते हैं इसको। तब सापेक्ष गति क्या होता है, अगर ये ए है और ये बी है, ठीक है, अगर मान लेते हैं कि इसका रफ्तार ए है इसका बी है, तो सापेक्ष गति क्या होगा, ए प्लस बी हो जाएगा, ठीक है, ए प्लस बी विपरीत वाला में। और अगर कोई समान दिशा में, अगर इसकी बात करूं, इसकी बात करूं तो ये क्या होता है, एक नंबर वाला कोई ऐसा जा रहा है और इसके साथ ही कोई जा रहा है या इसके पीछे जा रहा है, जैसे एक मतलब चोर है, चोर के पीछे पुलिस भाग रहा है, तो वहां पर आपको सापेक्ष गति यानी कि Relative Speed लेना पड़ता है। तो कोई जब सेम डायरेक्शन में भाग रहा होता है, जो समान दिशा में भाग रहा होता है, मान लेते हैं कि इसका speed ए है और इसका speed बी है, तो इसको हम क्या करते हैं ए माइनस बी घटा देते हैं, ठीक है। और ये कई सारी चीजों में काम आता है, आपका रेस में काम आएगा, यहाँ पर रेस में काम आएगा, उसके बाद आपका वृत्तीय पथ में ट्रैक मतलब दौड़ का जो ट्रैक होता है उसमें भी काम आएगा, तो सभी चीजों में काम आता है। तब इस पर दो चीजों को फोकस करेंगे कि सापेक्ष गति जब दोनों आमने सामने आएगा तो दोनों का गति को जोड़ देना है। अब दोनों एक दूसरे के जब पीछे जा रहा होता है तो दोनों का गति को हम माइनस करते हैं, ठीक है। इतनी सी बात आप समझ गए। अब आ जाते हैं ट्रेन के ऊपर। ट्रेन के ऊपर में कुछ कंसेप्ट होते हैं उसको हम देख लेते हैं, उसके बाद सवाल के ऊपर जाएंगे, ठीक है। देखिए ट्रेन, ट्रेन एक्चुअली में दो प्रकार के होते हैं, मतलब ट्रेन दो केसेस में बनते हैं। किस प्रकार से, जब कोई ट्रेन, ट्रेन में सवाल क्या दिया जाता है, सवाल ट्रेन में यही दिया जाता है कि एक कोई ट्रेन है जिसकी रफ्तार कुछ है, जिसकी लंबाई कुछ है, और एक यहाँ पर खड़ा आदमी है, तो यही पूछेगा कि ट्रेन उस आदमी को कितने समय में पार कर सकती है, ठीक है, ये बताइए। तो ट्रेन के अंदर दो केसेस होते हैं। एक केसेस जब कभी ट्रेन जो है, ट्रेन या तो पोल को पार करती है, ठीक है, या तो किसी आदमी को पार करती है, या तो।
करती है। तो ये मेरे केस वन के अंदर आता है, ठीक है। जब कोई मतलब खड़ा व्यक्ति निर्जीव मतलब खड़ा व्यक्ति जिसकी कोई लंबाई नहीं होती, खड़ा व्यक्ति को पार कर रही होती है, तो उसमें क्या सिचुएशन बनेगा वो अभी आपको बताएँगे। और दूसरा क्या होता है, ये प्लेटफॉर्म को पार करती है। कभी भी जहाँ पर हम लोग खड़ा होते हैं तो वो क्या है, प्लेटफॉर्म मतलब रेलवे स्टेशन में चढ़ने के लिए तो कभी भी मतलब ट्रेन प्लेटफॉर्म को पार करती है। कई बार क्या होता है, किसी ब्रिज को पार कर रही होती है, ठीक है। तो ये दो मतलब ये केस टू बन जाता है, इसे हम क्या देते हैं केस टू, जिसको केस टू कहते हैं। इसके बारे में भी चर्चा करेंगे काफी बेहतरीन तरीके से। अब विश्वास कीजिए मतलब 10 मिनट के अंदर जो चीजें चर्चा करेंगे उसके बाद अगर मैं आपको ये बोल दूं ना कि बाकी के सवाल आप खुद बना लेंगे तो सारे बन जाएँगे आपसे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे देखिए, पहला नंबर क्या आता है, पहला नंबर कॉन्सेप्ट ये है कि जब ट्रेन किसी व्यक्ति या पोल को पार करती है, ठीक है, तो कंसेप्ट ये है। और इसमें पूछता क्या है, मान लेते हैं कि कोई ट्रेन है, ठीक है, मान लेते हैं कि कोई ट्रेन है जिसकी लंबाई, अगर ट्रेन की लंबाई की बात करें, लंबाई को हम एल से डिनोट कर देते हैं, लंबाई अगर 90 मीटर है, ठीक है, मेरी बातों को समझने की कोशिश कीजिए, एक बार समझाऊँगा जिंदगी में दो बार गलत नहीं होगा। और अगर इसकी स्पीड की बात करें तो ये मान लेते हैं कि 90 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, ट्रेन की लंबाई 90 मीटर है और इसकी स्पीड 90 किलोमीटर प्रति घंटा से जा रही है, और यहां पर एक व्यक्ति खड़ा है, यहां पर एक व्यक्ति खड़ा हुआ है, तो सवाल यही पूछता है मेरा भाई कि ये जो व्यक्ति है ना, एक ट्रेन बनाकर मैं आपको दिखाता हूं अभी तुरंत, एक ट्रेन बनाकर तुरंत दिखा रहा हूं कि ट्रेन भाई कैसा काम करेगा यार, कुछ दिख जा भाई यार, थोड़ा सा छोटा बनाता हूं ताकि ट्रेन, चलो भाई इसको ट्रेन एक बना देते हैं ताकि आपको, चलिए भाई एक ट्रेन बना दिए, ठीक है, एक ट्रेन बना दिए। मान लेते हैं कि अभी फिलहाल मान लीजिए कि यही एक ट्रेन है, इसके ऊपर से इस प्रकार से चीजें हैं, ट्रेन है, ठीक है, ये ट्रेन है। और ये ट्रेन का जो लंबाई है इसको भी अभी देख लीजिए आप, इस ट्रेन का जो लंबाई है वो मान लेते हैं कि 90 मीटर है, ठीक है, अभी मान लेते हैं। और इसका जो रफ्तार है उसको मान लीजिए कि इसका स्पीड कितना है, 90 किलोमीटर प्रति घंटा मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक खड़ा व्यक्ति है, यहाँ पर एक खड़ा व्यक्ति है और इसको ये पार करेगा, ठीक है, अगर ट्रेन यहाँ से चल रही है और यहाँ पर एक खड़ा व्यक्ति है, इसको अगर ये ट्रेन पार करेगा, इस प्रकार से पार करती है, तो पूछता है कि कितने समय में पार कर देगा। ये जो ट्रेन इसको पार करेगा तो समय कितने लगेंगे, ठीक है, हर बार आपको समय ही पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आप एक चीज जान लीजिए कि समय बराबर जो होता है, समय जो बराबर होता है, तो समय बराबर होता है दूरी, दूरी बटे चाल, ठीक है, दूरी बटे चाल क्यों हुआ? क्योंकि समय चाहिए, समय कब निकलता है, दूरी बटे चाल। तो ये जो व्यक्ति खड़ा है इसका कोई दूरी होगा क्या? कोई आप एक चीज बताइए, इसका कोई दूरी होगा? नहीं, ये मैं खड़ा हूं यार, मेरा क्या दूरी हो सकता है, कुछ नहीं, हम ऐसे स्थिर खड़ा है। लेकिन अगर कभी भी ऐसा बोले कि एक व्यक्ति उधर से चलते हुए आ रहे आ रहे हैं, तब फिर बता रहे हैं चीजें, टेंशन मत लीजिए। ये व्यक्ति कह रहा है कि हम खड़ा है यहाँ पर, ठीक है, और इसको जो है ये ट्रेन पार कर रही है, तो ट्रेन क्या पार कर रही है? ट्रेन पार कर रही है कि इसकी लंबाई कितनी है, नब्बे मीटर, तो ये अपना लंबाई को पार कर रही है। देखिए लंबाई को पार किया और लंबाई को पार किया, सिर्फ लंबाई को पार किया और वो उसके रफ्तार से के अनुसार पार किया। तो इसके मदद से हम बता पाएँगे कि वो कितने समय में पार करेंगे, क्योंकि समय निकालने के लिए हमें दो चीजों की आवश्यकता होती है, एक दूरी और दूसरा चाल। अब आप ये देखिए कि इसकी दूरी कितना है, दूरी हमने बोला आपको नब्बे मीटर है और चाल कितना है, नब्बे, क्या है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा।
ये चाल, चाल तो हम नीचे रखेंगे 90 किलोमीटर प्रति घंटा। आप बोलेंगे भैया यहाँ पर सापेक्ष गति, देखिए अभी भी और भी चीज बताएंगे, यहाँ पर और कोई दूसरा मतलब ऐसा कोई आदमी है जिसका कुछ speed है, तब बोलेंगे नहीं भैया इसमें कोई दूसरा speed नहीं है, दूसरा कोई speed आपको नहीं दिख रहा, तो हम सिर्फ यहीं पर काम करेंगे, ठीक है। अब क्या होता है कि इसको सेकंड में बताना होता है कि कितने सेकंड में पार करेगी, तो किलोमीटर प्रति घंटा जो है ना 90 किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपका कितना हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड में, अगर किलोमीटर प्रति घंटा में इसको मीटर प्रति सेकंड से बदलेंगे तो पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ता है, तो अठारह पंचे नब्बे होगा कि नहीं, पांच बटे हो जाएगा पच्चीस, तो नब्बे बटे कितना हो जाएगा पच्चीस। इसको सॉल्व जो भी करेंगे उतना ऐसे ही सेकंड में इसको पार कर देगी, ठीक है। यहाँ पर हमने डाटा लिया है ताकि ये कटा मतलब नहीं कटा तो वो पार कर देगी, ये पहला है, ठीक है। दूसरे बात को समझते हैं, जब जब किसी ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म या पुल को पार करती है, ठीक है, यहां पर भी बातों को समझने की कोशिश कीजिए। ये मान लेते हैं कि ये मेरा प्लेटफॉर्म है, ये एक पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म है। अब ये अगर प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म है यहां से यहां तक, तो इसका तो कभी कोई लंबाई होगा कि नहीं होगा, इसका कोई लंबाई होगा, कुछ ना कुछ इसका लंबाई होगा। और जो इधर से ट्रेन आ रही थी, अगर मान लेते कि ये ट्रेन है, अगर ये ट्रेन आ रही है इधर से, ठीक है, अगर ये ट्रेन यहाँ पर आ रही है, भैया आप एक बात बताइए, अगर ये ट्रेन यहाँ पर आ रही है तो एक बात बताइए कि इसका भी कुछ लंबाई होगा, इसका भी कुछ, ये प्लेटफॉर्म है, ये प्लेटफॉर्म, ये ट्रेन है, तो इसका भी कुछ लंबाई होगा, तो ये लंबाई, इसका जो लंबाई है यहां से यहां तक, ये तो इसको पार कर रही है, पार कर रही है कि नहीं कर रही है, ये तो इसके पार कर रही है इसकी लंबाई। तो ट्रेन ने क्या किया, ट्रेन ने इसका जो लंबाई है, इसका लंबाई ठो वो भी पार किया, और ट्रेन ने अपना भी लंबाई को पार किया, ठीक है, अपना जो इतना लंबाई है इसको भी तो यहां से यहां तक पार कर रहा है, पार कर रही है यहां तक, ठीक है, मतलब अपना भी लंबाई को पार किया और यहां से यहां तक की लंबाई को पार किया, तो टोटल कितना लंबाई पार किया, यहां से यहां तक लंबाई हो जाता है, ठीक है। तो इस केस में क्या करते हैं हम, देख लीजिए आप, इस केस में जब एक ट्रेन क्या करती है कि जब एक पुल को या प्लेटफॉर्म, पुल माने या प्लेटफॉर्म माने बात सेम है, ठीक है, तो पार करती है, तो इसको कितने समय में पार करेगी, तो समय बराबर क्या होता है भाई साहब, समय बराबर हो, वही हो जाता है दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल। आप बोलेंगे यहां पर जो दूरी लेंगे ना, यहां पर जो दूरी लेंगे वो क्या लेंगे, वो दूरी हम यहां पर लेंगे भाई साहब, यहां पर जो दूरी लेंगे वो लेंगे ट्रेन, ट्रेन की लंबाई, ट्रेन की लंबाई, ठीक है, प्लस, प्लस जो पोल, ये प्लस अगर ये पुल है, अगर पुल है तो पुल प्लस या तो प्लेटफॉर्म, अगर पुल रहेगा तो पुल की लंबाई मान लेते हैं, ये पुल है जो भी है पुल की लंबाई, ठीक है, पुल की लंबाई, यानी कि दूरी में तब हम क्या लेंगे, तब इसका जो भी लंबाई होगा उसको भी लेंगे और इसका भी लंबाई हमको दिया हुआ रहेगा उसको भी लेना है, ठीक है। उसके बाद नीचे चाल है, तो देखिए प्लेटफॉर्म एक खड़ा जगह स्थान है, तो उसका चाल कुछ नहीं होगा, चाल कुछ नहीं है, चाल तो नगण्य है, कुछ नहीं है चाल, तो चाल क्या करेंगे, चाल इसका जो दिया जाएगा वही चाल रखेंगे, यानी कि चाल बराबर सिर्फ ट्रेन का चाल होगा, ठीक है, सिर्फ ट्रेन का चाल होगा, ट्रेन का चाल होगा। इस बात को कितने आदमी को समझ में आ गया कि नहीं आ गया कि जब इस परिस्थिति में बताया जाए तो दूरी जो लेंगे, जब किसी प्लेटफॉर्म या इसको पार करेंगे तो दूरी जो लेना है वो ट्रेन की लंबाई लेंगे और जोड़ देंगे पुल की लंबाई को, ठीक है। और चाल किसका रहेगा, सिर्फ ट्रेन का चाल होगा, सिर्फ ट्रेन का चाल को लेना है यहां पर, ठीक है। ये केस नंबर टू है, मतलब आप इतना समझ सकते हैं। दूसरा बात अगर मैं बात करूं थोड़ा सा और आगे, तो देखिए जब ट्रेन किसी दूसरे जब दूसरे ट्रेन को पार करती है, जब एक ट्रेन किसी दूसरे ट्रेन को पार कर रही होती है, इसी केस में हम क्या करते हैं, और जिसका दिशा भी समान है, इसमें दिया जाएगा जो कि एक ही दिशा में चल रही है, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि ये एक ट्रेन है, ये एक ट्रेन है, ये आगे तरफ से जा रही है और दूसरा एक ट्रेन है ये है, ठीक है, ये भी जा रही है, तो ये ट्रेन अगर इस ट्रेन, ट्रेन को ओवरटेक करेगी, ठीक है, अगर इस ट्रेन, इस ट्रेन को पार करेगी तो कह रहा है कितने समय में ये इसको पार करेंगे, तो समय ही डिमांड किया गया है, ठीक है मेरा भाई। तो समय बराबर क्या होगा, समय बराबर दूरी बटे चाल, लेकिन यहाँ पर सब रूपरेखा बदल जाएगा, दूरी क्या हो जाएगा, दूरी देखिए, दूरी यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों ट्रेन का दूरी को लेंगे हम, ठीक है, क्योंकि ये ट्रेन है ये जा रही थी इसका भी कुछ दूरी है और ये ट्रेन जा रही है तो इसका भी कुछ दूरी होगा, तो दूरी क्या करेंगे, इसको मान लेते हैं ट्रेन ए है और इसको मान लेते हैं ट्रेन बी है, तो यहाँ पर क्या होगा, ट्रेन दूरी जो होगा वो ट्रेन ए प्लस बी दोनों का दूरी को हम ले लेंगे, ठीक है, ट्रेन ए का भी, ए का भी दूरी लेंगे, ट्रेन बी का भी दूरी लेंगे। अब नीचे आता चाल, चाल यानी कि सापेक्ष गति, तो चाल क्या लेना है, सापेक्ष गति लेना है हमें, ठीक है। तो इसका भी कुछ स्पीड रहा होगा, मान लेते हैं कि इसका स्पीड x किलोमीटर प्रति घंटा रहा, ठीक है, और इसका स्पीड y किलोमीटर प्रति घंटा रहा, कुछ भी रह सकता है, इसका 10 किलोमीटर प्रति घंटा, 15, और इसका 15 किलोमीटर प्रति घंटा रहता है। तो यहां पर क्या लेना है, सापेक्ष गति को लेना है, ठीक है, सापेक्ष गति। तो देखिए दोनों एक ही डायरेक्शन में भाग रहा है, दोनों क्या कर रहा है, एक ही डायरेक्शन में भाग रहा है, तो यहां पर चाल क्या हो जाएगा, चाल एक दूसरे से माइनस हो जाएगा, एक ही डायरेक्शन में जब भागता है तो माइनस कर देते हैं, यानी कि एक्स माइनस वाई हो जाएगा। दूरी को क्या लेना है, एक्स माइनस वाई लेना है, ठीक है। इतनी सी बात समझ गए कि नहीं समझ गए। यही चीज सेम रिपीट करता है कि अगर आपको कहे कि एक दूसरे को आमने सामने से पार करती है, जो मैंने यहां पर किया है, एक दूसरे को आमने सामने से विपरीत दिशा से पार करती है, एक ट्रेन इधर से आ रही है भाई साहब, ठीक है, और एक ट्रेन इधर से आ रही है, अब इसको आमने सामने से पार करेगी, ये इसको पार करेगी, ये उसको पार करेगी, तो अब पूछ लेगा कि कितना समय लगेगा, तो समय बराबर सेम चीज आपको पता होना चाहिए कि समय बराबर मेरा तो वो चीज नहीं बदलेगा, दूरी बटे चाल ही रहने वाला है। तो अब दूरी जो होगा, दूरी मेरा दोनों जुटेगा, ए और बी दोनों जुट जाएगा, यानी कि अगर इसको ट्रेन को ए मान लें, ए इसकी दूरी ए है, इसकी दूरी बी है, इसका स्पीड को अगर एक्स किलोमीटर प्रति घंटा मान लेते हैं और इसका स्पीड को वाई किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि क्या है भाई, वाई किलोमीटर प्रति घंटा, ये, ये इस प्रकार से है कि वाई किलोमीटर प्रति घंटा, तो क्यों ना इसको हम मिटा देते हैं यहाँ से, देखिए, ठीक है। तो ये अब क्या होगा, दूरी क्या हो जाएगा, दूरी दोनों का जुड़ जाएगा, यानी कि ए प्लस बी हो जाएगा। और अब सापेक्ष चाल लेना है, सापेक्ष चाल यानी कि Relative Speed लेंगे, इसका स्पीड कितना, नीचे चाल ही लेना, तो चाल मेरा Relative Speed है। Relative Speed जब देखेंगे तो एक देखिए आगे से जा रहा, दूसरा का इसका आगे मतलब मुंह, मुंह तरफ से आ रहा, जब एक दूसरे के आमने सामने आते हैं तो Relative Speed क्या होता है, जुट जाता है, एक इधर से आ रहा, दूसरा इधर से, दोनों सामने से आएगा तो Relative Speed जुड़ जाता है, ठीक है। तो जुड़ जाएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई हो जाएगा इसका स्पीड का। इतनी सी बात है, आप समझ गए, ये विपरीत दिशा की बातें कर रहे हैं, पहला वाला सेम दिशा की बातें कर रहा था, ठीक है। और क्या है, और दो चीजें हो सकती है, अगर कभी ऐसा सिचुएशन बना, अगर कभी ऐसा सिचुएशन बना कि हम एक ट्रेन के ऊपर से जा रहे हैं और एक दूसरा कोई व्यक्ति है जो उस ट्रेन के अंदर बैठा हुआ है, अब हम उस अंदर बैठे ट्रेन को अगर पार कर रहे हैं, मान लेते कि हम यहाँ से जा रहे हैं, हम इस ट्रेन है, ये ट्रेन है, अब एक ट्रेन यहाँ भी ये भी चल रही है, इस आदमी यहाँ पर एक बैठा हुआ है, अब ये ट्रेन इस आदमी को पार करेगा, ठीक है, पार करेगा तो कैसे करेगा, तो सेम चीजें कितने समय में पार करेगा वो चीजें पूछता है। तो यहाँ पर भी जो समय बराबर होगा ना, समय, समय बराबर आपका दूरी बटे चाल वही रहने वाला, ये तो नहीं बदलेगा ना। लेकिन यहाँ पर दूरी में जो है ना, दूरी में, दूरी में इसका जो भी लंबाई होगा इसका जो भी लंबाई होगा, दूरी में सिर्फ इसका लेंगे जो पहला वाला ट्रेन है, क्योंकि इसके अंदर में आदमी बैठा हुआ, यहाँ पर आदमी जो दूरी है ना, दूरी सिर्फ ट्रेन ए का लेंगे, ठीक है, ट्रेन का लेंगे, ट्रेन का दूरी सिर्फ किसका लेना है, इस बात को ध्यान दीजिएगा, दूरी सिर्फ ए ट्रेन का लेंगे, इस पर आदमी जो बैठा हुआ उसका दूरी को नहीं लेंगे, ठीक है। लेकिन इसका स्पीड कुछ होगा तो इसका स्पीड एक्स है और आपको ये देगा, दे देगा कि ये जो व्यक्ति जा रहा, जा रहा है इसका स्पीड वाई है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें सापेक्ष गति लगा देना, सापेक्ष गति किस प्रकार से, दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहा है तो यही कंडीशन विपरीत में दे देता है कि यार बताओ एक ट्रेन जा रही है आगे तरफ से, ठीक है, इधर से, और एगो इधर से आ रही है इस प्रकार से, यहाँ पर एगो आदमी बैठी, बैठा हुआ है, अब इसको पार करेगा तो कैसे करेगा, तो वही है बराबर समय जो है, समय बराबर क्या हो जाएगा मेरा, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, ठीक है, दूरी बटे चाल। तो दूरी सिर्फ मुझे ए ट्रेन वाला को लेना है, इसका ट्रेन का ए को लेंगे तो दूरी हम ए को लेंगे, और समय क्या मतलब चाल क्या लेंगे, चाल हम Relative Speed लेंगे, ठीक है। इसका भी कुछ स्पीड होगा तो इसको एक्स मान लेते हैं, इसका भी कुछ स्पीड होगा तो इसको वाई मान लेंगे, दोनों आमने सामने से आ रही है तो दोनों क्या होगा, जुड़ जाएगा, यानी कि एक्स प्लस वाई होगा। अगर यहां तक सिर्फ आप टिक गए हैं ना तो आप भरोसा मानिए कि ये रेलगाड़ी आप सीख गए हैं, ठीक है। अभी तक मुझे पता है कि आपको एक भी एग्जांपल नहीं कराए तो आप शायद अभी वैल्यू में नहीं सीख पाए होंगे, लेकिन विश्वास कीजिए मैं सारी चीजें क्लियर कर दूंगा क्लास के अंत तक, ठीक है। अब आज ये सवाल में शुरू करते हैं, ये सवाल को थोड़ी सी देर में बताएंगे। सबसे पहले एक छोटी सी सवाल से देख लेते हैं, इससे आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक बार सवाल पढ़ देते हैं यार, क्योंकि आप बोलेंगे भैया पढ़ते नहीं है, पढ़ते हैं। देखिए सवाल मेरा क्या कहता है, थोड़ा सा नीचे खींच लूं क्या इसको, नीचे खींच के थोड़ा सा खींच देता है मीटर इससे। अब देखिए सवाल कहता है कि ये कहता है कि 140 मीटर, 140 मीटर और 160 मीटर, 140 मीटर और 160 मीटर लंबी दो ट्रेन समानांतर लाइनों पर 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और दूसरी प-, 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे की ओर दौड़ रही है। जिस क्षण वे ट्रेन, जिस क्षण दोनों ट्रेन आपस में मिलेंगे उसके बाद वे कितने समय में एक दूसरे को पार कर लेगी। SSC GD 11 जनवरी 2023। यही सवाल है कि दो ट्रेन है, ठीक है। पहली बार जब आप सवाल बनाएंगे तो आराम आराम से बनाना है, ऐसा नहीं कि पहला दिन एकदम खींच दिए मीटर तब हम नहीं होगा, पहले आराम से बनाते हैं, ठीक है। दो ट्रेन है, ठीक है, दो ट्रेन, अगर मान लेते हैं कि ट्रेन ए एगो है, इसका 140 मीटर लंबा है, ठीक है, 140 मीटर, दूसरा कितना है, एक सौ, 160 मीटर, एगो दूसरा से 160 मीटर है। लेकिन क्या कह रही है, कह रहा कि ये, ये चल, ये जो ट्रेन पहला है वो इसका रफ्तार 40 किलोमीटर प्रति घंटा है और दूसरे का 50 किलोमीटर प्रति घंटा है, जो एक दूसरे की ओर दौड़ रही है, यानी कि ये इधर से जा रही है तो ये अगला वाला इधर से आ रही है, ठीक है। तो इसका रफ्तार पहला वाला रफ्तार दिया है 40 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरा वाला का रफ्तार दिया है आपका 50 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो पूछ रहा कि समय कितने समय में एक दूसरे को पार कर लेगी, तो समय बराबर क्या होता है, आपको पता होगा कि समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल। अब एक बात बताइए, यहाँ पर दूरी तो दोनों के पास है, हाँ भाई आप बोलेंगे बिल्कुल, दूरी इसके पास भी है तो दूरी इसके पास भी है, तो दूरी को क्या करते हैं, दू, दूरी मतलब दोनों ट्रेनों का जोड़ देते हैं, तो दूरी जोड़ देंगे 140 और 160, बोलेंगे 100 102 से 300, तो टोटल दूरी हो गया मेरा 300 मीटर, ठीक है मेरे भाई। अब बोलेंगे भैया चाल लेना है, तो इसका रफ्तार कितना है 40 किलोमीटर प्रति घंटा, इसका है 50 किलोमीटर प्रति घंटा, तो दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ रही है, तो चाल मेरा क्या होगा, सापेक्ष गति लेना है, Relative Speed, तो दोनों आमने सामने जब आएगी तो दोनों का चाल क्या होगा, जोड़ देंगे, तो ये होगा नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। कितना हो जाएगा 90 किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन आपको किसमें बताना है आंसर, सेकंड में, मीटर प्रति सेकंड में, हर बार किलोमीटर रहेगा तो उसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर देंगे। तो या तो आप यहीं पर चेंज कर सकते हैं या तो आप साइड से भी चेंज करके लाके भी बैठा सकते हैं, ठीक है। अगर मैं साइड में करूं तो किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको चेंज करेंगे तो पांच बटे अठारह से मीटर प्रति सेकंड में चेंज हो जाएगा, तो अठारह पंचे नब्बे यानी कि पांच पच्चीस कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। तो यहाँ पर लगा देंगे पच्चीस और इसमें किसमें चेंज होगा, मीटर प्रति सेकंड, मीटर से मीटर कट जाएगा, पांच से पांच बार में, पांच से छह बार में जीरो हो गया, पांच से चल जाएगा बारह बार में, अर्थात बारह सेकंड में वो एक दूसरे को पार कर लेगी, ठीक है, बारह सेकंड में, बारह सेकंड में, अर्थात आंसर आपका बी नंबर यहाँ पर करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये पहला सवाल था, ये शुरुआत है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। पहले हमने कुछ भी नहीं किया, जब दोनों की लंबाई दिया हुआ तो दोनों को जोड़ देना है, ठीक है। जैसे जैसे सवाल कराएंगे आपको सारी चीजें डाउट क्लियर करा देंगे। ये बहुत भयंकर जैसा दिख रहा है, लेकिन इस सवाल को आप चुटकी में बना सकते हैं, ठीक है। देखिए आप कैसे बना लेंगे, देखिए सवाल को कैसे बना लेंगे, देखिए देखिए बहुत गर्व से मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। एक ट्रेन सीधे रेलपात पर एक सौ उनतीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है और समांतर सड़क पर एक छोटी सी कार 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। यदि ट्रेन नौ सौ नौ सौ तैंतालीस मीटर लंबी है और वे एक दिशा में चल रही है, ठीक है, तो कार को पूरी तरह से पार करने में ट्रेन कितना समय आ, समय निकटतम पूर्णांक में बताना है। और यहाँ पर एक नोट दिया गया है कि ट्रेन की लंबाई की तुलना कार की लंबाई पर ध्यान ना दे, ठीक है, यानी कि कार की लंबाई पर ध्यान हम लोग नहीं देंगे इस बात पर, ठीक है। और इसमें क्या कहा जा रहा है, एक दूसरे को पार कर रही है, ठीक है, बातें समझने की कोशिश कीजिए। ये एक ट्रेन है और यहाँ पर कोई कार है जो एक ही सेम डायरेक्शन में भाग रहा है, जिन्होंने सवाल में साफ साफ कह दिया है कि वो ये जो है वो एक ही दिशा में चल रही है दोनों, ठीक है, दोनों एक ही दिशा में चल रही है। अगर मैं देखूं थोड़ा सा बहुत बात करें तो यहाँ पर सीधे रेल पर एक सौ उनतीस किलोमीटर प्रति घंटा, रेल की जो रफ्तार है वो कितना है, एक सौ उनतीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार है, चाल से चल रही है। और समांतर सड़क में एक छोटी सी कार, कार की रफ्तार कितना, सिक्सटी किलोमीटर प्रति घंटा, सिक्सटी किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है।
और ट्रेन की जो लंबाई है वो 943 मीटर है। ट्रेन की लंबाई यानी कि लेंथ ऑफ ट्रेन अगर बात करें तो 943, 943 मीटर है। हमें कार की, कार की मीटर, ए, कार की लंबाई की जरूरत नहीं है, हमें समय बताना। तो समय बराबर क्या हो जाएगा, तो समय बराबर आप बोलेंगे भैया समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल होता है, दूरी बटे चाल। अब आपके पास दूरी कितना है, तो दूरी बोलेंगे भैया मेरे पास सिर्फ इतना है 943 मीटर, 943 मीटर। अब बोलेंगे चाल की बात आता है, तो चाल की बात आता है तो चाल तो कार के पास भी है और चाल ट्रेन के पास भी है, ठीक है। तो कार चाल के भी पास है, चा, कार ट्रेन के पास भी है और दोनों एक दूसरे के पीछे भाग रही है, तो हमें सापेक्ष गति लेना है। सापेक्ष गति का मतलब क्या है, Relative speed. Relative speed क्या होगा, जब एक दूसरे के पीछे भागती है तो दोनों आपस में माइनस होती है। क्या होती है, माइनस होती है। तो एक सौ उनतीस में जब हम साठ को घटा देंगे तो यहाँ पर नौ बचेगा और बारह में छह जाएगा तो छह, यानी कि उनसत्तर, ये सिक्सटी नाइन बचेगा। कितना बचेगा, सिक्सटी नाइन। और ये क्या हो जाएगा, किलोमीटर प्रति घंटा में है मेरा भाई, किलोमीटर प्रति घंटा। इसको मीटर प्रति सेकंड में जब बदला जाए तो इसके अट्ठा-, पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ेगा। कितने से गुना करना पड़ेगा, पांच बटे अठारह से, ठीक है। तो एक स्टेप यहाँ पर देखिए, मान लेते हैं यहाँ पर हम आपको बताने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा रुक जाइए एक सेकंड, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यहाँ पर हम काम को चालू, चालू रखते हैं। ऊपर में कितना आया था, नौ सौ तैंतालीस आया था, ठीक है, और नीचे आया था मेरा सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा किसमें आया, किलोमीटर प्रति घंटा में आया। इसको मीटर मतलब मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए हमें गुना करना पड़ेगा पांच बटे अठारह से। तो अगर मैं गुना पांच करूं और ये जो नीचे अठारह है वो मेरा क्या होगा, ऊपर चढ़ जाएगा। आप बोलेंगे सही है, इतना दूर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए ये तेईस का पहाड़ा में कट जाएगा, तेईस तिया उनसत्तर होता है और तेईस चौके बिरानवे होगा और फिर बिरानवे दो बचेगा तो तेईस एकम तेईस हो जाएगा, ठीक है। तीन से इसको काट देंगे छह बार में, छह एक के छह और छह चौके चौबीस, दो सौ, दो सौ छियालीस, छह एक के छह, छह के छह चौबीस, नीचे कितना हो गया पांच। अब पांच से इसको भगा कर देंगे भाई मेरा ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। निकटतम दो पूर्णांक तो बोला गया है तो आप भगा कर सकते हैं, पांच चौका हो जाएगा बीस, पांच चौका बीस, पांच नाम पैंतालीस और पांच दुगने दस, ये आ जाएगा उन उनपचास पॉइंट टू। तो उनपचास पॉइंट टू निकटतम दो पूर्णांक यानी कि उनपचास आसपास सही उत्तर हो जाएगा। इतना सेकंड में एक दूसरे को पार कर लेगी, ठीक है, ट्रेन कार को पार कर लेगी तो उनपचास सेकंड। ये भागा समझ गए, पांच से चार बार भाग दिए, भाग दे दिए तो आपका बीस हो गया, बीस में चार बचा था, ठीक है, चार तो छियालीस हो गया। फिर पांच नाम पैंतालीस कर दिए, पैंतालीस तो एक बच रहा था तो एक तो जाएगा नहीं, फिर पॉइंट लगा दिए, फिर जीरो हो गया तो पांच दूने दस, तो ये सारा का सारा डाटा कट गया, यानी कि दो निकटतम दो पूर्णांक तो बोला गया है तो उनतीस उनपचास पॉइंट टू यानी कि उनपचास के आसपास। इसके अगला वाला संख्या भी नहीं दिया गया, ये उनसठ बहुत ज्यादा है तो हम यहाँ पर इसके साथ चले जाएंगे, ठीक है। उम्मीद करें ये सवाल आप समझ पाए होंगे, एक एक सवाल आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इस तरीके के सवाल ही पूछे जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। देखिए अगला सवाल क्या कहता है मेरा भाई, देखिए सवाल कहता है कि 550 मीटर और 650 मीटर की लंबा की लंबाई वाली दो ट्रेन क्रमशः अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा और चाल, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से विपरीत दिशा में एक दूसरे के समांतर चल रही है, तो कितने आ, कितने समय में एक दूसरे को पार करेगी, ठीक है। समांतर दिशा में विपरीत में चल रही है, विपरीत, सिर्फ हमें यह देखना कि वो सीधा जा रहा कि विपरीत जा रहा, तो बोलेंगे विपरीत जा रहा, तो विपरीत जा रहा तो क्या बराबर होता है, देखिए दूरी बराबर तब क्या हो जाएगा, माफ कीजिएगा, समय बराबर क्या हो जाएगा, समय बराबर यही तो होता है, दूरी बटे में चाल हो जाता है, दूरी बटे में चाल हो जाता है, ठीक है, समय बराबर दूरी बटे चाल होता है। अब देख लेते हैं दूरी कितना है, तो दूरी दोनों के पास है 550 और 650, तो दोनों जुड़ जाएगा, 500 और 600 हो जाता है 1100 और एक, एक, मतलब 50, देखिए 500 और 600, 1100 और 50 50 कितना हो जाएगा 1200, यानी कि दूरी हो गया मेरा 1200 मीटर, 1200 मीटर। और नीचे चाल, चाल क्या है, Relative speed, तो दोनों एक दूसरे के यहाँ विपरीत है, यानी कि ये इधर से जा रही है तो इधर इधर से आ रही है, ठीक है। पहला वाला का रफ्तार कितना है 68 है, दूसरा वाला का रफ्तार 40 है, किलोमीटर प्रति घंटा में है, ये भी किलोमीटर प्रति घंटा में है, ठीक है, ये भी किलोमीटर प्रति घंटा में है। और आंसर डिमांड क्या है सेकंड में, ठीक है, तो हम सेकंड में बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं। दोनों आपस में क्या होगा जुड़ जाएगा, तो 60 और 40 हो जाता है 108, 108 किलोमीटर प्रति घंटा में है। किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे तो सिर्फ इसे पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ता है, और ये अठारह जो है वो मेरा नीचे, नीचे से ऊपर चढ़ जाएगा, बस बात खत्म हो गया। और ये मीटर प्रति सेकंड में ये पूरा का पूरा चीज आपका बदल गया, ठीक है। अब यहाँ पर खेल होगा कि मीटर मीटर कट जाएगा, ठीक है। अब अगर काटना चाहे तो हम ऐसे काट देते हैं, कैसे देखिए अठारह अठारह छः कितना होता है 108 होता है, अठारह छः एक सौ आठ, छह से इसको काटेंगे तो छह दुगने बारह डबल जीरो, पांच से इसको काटेंगे तो कितना बार पांच चौका बीस एक जीरो, यानी कि चालीस सेकंड में पार कर लेगा। कितना सेकंड में चालीस, एस ई सी चालीस सेकंड में पार कर लेगा। और उम्मीद है कि इस सवाल को आप समझ भी गए होंगे, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल और भी आसान, अगला सवाल एक छोटा सा सवाल है, इसको मैंने आपको लेकर आ गया, इस सवाल में कोई दम नहीं था, लेकिन सवाल पूछ लिया तो मुझे बताने का फर्ज बनता है। देखिए सवाल क्या कहता है, सवाल बहुत आराम सा सवाल, छोटा सा सवाल, ठीक है। छोटा सवाल क्या है कि एक गतिमान वस्तु द्वारा तय की गई दूरी डी समय के अनुक्रमानुपाती है। जब एक ट्रेन तीन घंटे में 120 मील की यात्रा करती है तो आठ घंटे में कितने मील की यात्रा करेंगे? एक बात बताइए, कोई तीन घंटे में, तीन घंटे में अगर 120 मील जाती है, ठीक है, तो हमें आठ घंटे में कितना जाएगा यार, आराम से बता सकते हैं। तीन पर इतना जा रहा तो एक घंटे पर कितना जाएगी, एक घंटे पर 120 बटे तीन, हमें किसका निकालना, आठ का निकालना, आठ घंटे में। तो क्या करेंगे, 120 बटे तीन और ये गुना में आठ कर देते हैं, तो तीन चौके बारह और आठ चौके बत्तीस, यानी कि तीन सौ बीस मिल जाएगी, 320 मील, ठीक है, 320 मील यानी कि आपका डी नंबर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ये बातें कितने आदमी को समझ में आ गया ये हमको बताना है। तीन घंटे में कोई 120 मतलब 120 मील जाता है, ठीक है, तो एक घंटे में कितना जाएगा, 120 बटे तीन यानी कि 40, 40 है कि नहीं भाई? एक घंटा में अगर इसको काट देंगे तो एक घंटा में यही तो तीन चौका बारह, मैंने चालीस काटा नहीं, ठीक है, चालीस, कोई एक घंटे में चालीस किलोमीटर या चालीस मील जाता है तो आठ घंटे में कितना जाएगा, आठ से इसको गुना करना पड़ता है। अरे हाँ कि हाँ या ना भाई, एक रुपए में चालीस चॉकलेट मिल रहा है तो आठ रुपए में कितने चॉकलेट मिलेंगे, चालीस गुना आठ, आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस चॉकलेट। तो बस वही चीज मैंने किया है और कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अगला देखिए, अगला सवाल आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, इस सवाल को आप बना पाएंगे, ठीक है। अब सवाल क्या कहता है कि एक ही दिशा में 110 किलोमीटर प्रति घंटा और 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही दो ट्रेन चौवन सेकंड चौवन सेकंड में एक दूसरे को पार कर जाती है। यदि पहली ट्रेन की लंबाई 130 मीटर है तो दूसरी ट्रेन की लंबाई क्या होगी? अब इस सवाल को आप आराम से बना सकते हैं क्योंकि दो सवाल, दो ट्रेन है इसमें, ठीक है। एक ट्रेन की दिशा में एक, एक ही दिशा में दो ट्रेन है जो कि एक ही दिशा में चल रही है, दो ट्रेन है जो एक ही दिशा में चल रही है, एक, एक ही दिशा में 110 किलोमीटर और 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दो ट्रेन चौवन सेकंड में एक दूसरे को पार करती है, ठीक है, एक ही दिशा में।
अब आप ये बताइए कि समय बराबर क्या होता है? तो समय बराबर आप बोलेंगे भैया दूरी बटे चाल होता है, इसमें बार बार लिखने की क्या जरूरत है? मैं बार बार इसलिए लिख रहा हूं ताकि आप चीजों को समझ पाए। इतना क्लियरिटी मतलब इतना बेसिक से आपको क्या बोले यार, आप देखिए आराम से, ठीक है। हर बार हम लिख इसलिए रहे हैं ताकि आप चीजें याद हो जाए आपको, ठीक है, दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। हमने लिख दिया यहाँ पर। तो समय जो लिखा है ना, एक ट्रेन एक ही दिशा में 110 किलोमीटर और दूसरे का मतलब पहला इधर से जा रहा है, दूसरा भी इधर से जा रहा है, इसका रफ्तार कितना है 110 किलोमीटर प्रति घंटा और इसका रफ्तार कितना है 90 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है मेरे भाई। अब 90 किलोमीटर, और कहता क्या है कि दोनों को पार करने में समय लग रहा है चौवन सेकंड, जो दे दिया है चौवन सेकंड, ठीक है। तो समय की जगह पर हम चौवन लगा देते हैं, चौवन सेकंड, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब बोलेंगे दूरी, दूरी में क्या है कि पहली ट्रेन का लंबाई 130 दे दिया है, लेकिन दूरी में क्या है कि दो ट्रेन है तो दोनों का लंबाई चाहिए, तो 130 मीटर दूसरा तो निकालना है, तो उसको हम एक्स लिख देते हैं, ठीक है। कोई बात की समस्या यहाँ पर एक्स लिख दिए। अब नीचे क्या लिखना है, चाल, दूरी बटे चाल, चाल क्या है Relative speed. अब दोनों एक ही दिशा में जा रहा है तो चाल क्या होगा, माइनस एक सौ दस में नब्बे घटा देंगे तो बीस किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बीस किलोमीटर प्रति घंटा, बीस किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। बीस किलोमीटर को मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे तो पांच और अट्ठारह क्या होगा मेरा ऊपर चल जाएगा, तो अट्ठारह यहां पर चलेगा। अठारह से इसको काटेंगे तो तीन बार में तीन हो गया। अब देखिए बीस पंचे कितना होता है एक सौ, और एक सौ को यहाँ मतलब ये नीचे कुछ नहीं तो वन है, तो ये इससे गुना होगा तो एक सौ तिया कितना हो गया यहाँ पर तीन सौ, बराबर कितना हो गया एक सौ तीस मीटर प्लस के एक्स। तो ये अगर भाई साहब इधर आएगा, आप बताइए इधर आएगा तो तीन सौ में से एक सौ तीस घट जाएगा, तो क्या बचेगा 170 बचना चाहिए मेरे ख्याल से। 170, 170, 100 में 200, 200 में 30 घटेगा तो 170, 170 मीटर आपका परफेक्ट उत्तर बन जाएगा, 170 मीटर, जो कि आपका यहाँ पर ए नंबर करेक्ट उत्तर है, ठीक है। हमें ये पूछ रहा है कि चाल क्या पूछ रहा था, लंबाई, इसका लंबाई पूछ रहा था, तो लंबाई के जगह पर मैंने खाली छोड़ दिया और एक्स का मान को निकाल दिया, तो एक्स का मान यहाँ पर कितना निकल गया भाई, ये इतना निकल गया 170 मीटर। यहाँ तक आपको किसी बात की समस्या दिक्कत है तो बताइए। अब देखिए, अब जैसे अब आपको एक चीज मैं बताने की कोशिश करता हूं। देखिए पहला ट्रेन इतना है 110 किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा ट्रेन क्या है 90 किलोमीटर प्रति घंटा। हम लोग हर बार क्या निकाल रहे हैं, हर बार हम निकाल रहे हैं समय को निकाल रहे हैं। इस बार समय दे दिया है, मान लेते कि इस, इस सवाल में समय न दिया गया हो, ठीक है, मान लीजिए नहीं दिया गया, आपको क्या पता चला कि पहला ट्रेन की लंबाई 130 मीटर है और दूसरी ट्रेन की लंबाई हमने अभी कितना निकाला 170, 170 मीटर, ठीक है। अब अगर ऐसा आपको इसमें इसको मिटा दूं क्या मैं, अच्छा यहां पर बना देते हैं, ठीक है, आपको समझ में आएगा चीजें। अब मान लेते हैं कि आपको ऐसा दे दिया जाए कि भैया यार बताओ, आपको समय नहीं दिया गया, ठीक है, आपको दोनों का चीजें, आपको चौवन जो सेकंड है नहीं पता आपको, वही हमें निकालना है। तो पहला का लंबाई एक सौ दस, एक सौ, पहला का लंबाई 130 और दूसरे का लंबाई कितना है, दूसरे का लंबाई 170, दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो दोनों का लंबाई कितना हो गया 300 मीटर, यानी कि दूरी, पहला का लंबा दूरी एक तीस, एक सौ तीस मीटर, दूसरा का एक सौ सत्तर, तीन सौ मीटर हो गया। नीचे चाल लेना है, चाल क्या करें, Relative speed, 110 में से 90 घटेगा तो 20 बचेगा, 20 बटे बीस गुना पांच बटे अठारह, अठारह मेरा क्या होगा ऊपर चल जाएगा। और ये मीटर प्रति सेकंड में पूरा का पूरा चेंज होगा, मीटर से मीटर कटा, मीटर से मीटर कट गया, यहाँ सिर्फ सेकंड बचा। अब इससे इसको काट दीजिए, ठीक है, कैसे काटेंगे भाई देखिए यार, दो से अगर काटो तो दो नाम अठारह, दो से काटेंगे इसको तो दस बार में, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो निपट जाएगा, पांच से चल जाएगा छह बार में, तो नौ छह कितना हो जाएगा चौवन, चौवन सेकंड आपका सही उत्तर, यानी कि आपका लंबाई भी आपने सही निकाला था एक, एक सौ सत्तर मीटर, ठीक है, क्योंकि अब की बार जो है चौवन सेकंड में पार कर रही है, और यही चीज इसमें सवाल में दे दिया था कि चौवन सेकंड में क्या करती है, एक दूसरे को पार करती है, ठीक है। तो उम्मीद करें ये चीज आप समझ पाए होंगे। इस तरीके से कभी कभार आप चेक कर लिया कीजिए, ठीक है। दूसरा सवाल क्या कहता है कि ये सवाल गड़बड़ है भाई, ये सवाल यहाँ पर नहीं आएंगे, मतलब इसका आधा अधूरा लगाया गया है, इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल कहता है कि विजयवाड़ा और कलकत्ता से दो ट्रेन एक ही समय पर शुरू होती है और क्रमशः 24 किलोमीटर प्रति घंटा और 42 किलोमीटर की प्रति घंटा की, की गति से एक दूसरे को एक दूसरे की ओर बढ़ती है इस प्रकार से, ठीक है। जब वो मिलते हैं, जब वो मान लेते हैं कि इधर आया एगो और एगो इधर आया, ठीक है, इधर आया, जब वो मिलते हैं तो पता चलता है कि एक ट्रेन दूसरे से 140 किलोमीटर अधिक यात्रा की, तो दो स्टेशन के बीच की दूरी कितना है, यहां से यहां तक की दूरी पूछ रहा है इस बार कितना है, दो स्टेशन के बीच की दूरी कितना है, दो स्टेशन के बीच की दूरी कितना है। तो दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर क्या होता है, चाल इंटू समय, चाल इंटू समय, ठीक है, चाल इंटू समय। दूरी बराबर क्या होगा, कुल चाल और कुल समय जो भी होगा। तो आप एक बात बताइए, जिसकी speed ज्यादा होगा उसने ज्यादा मतलब जगह कब उसने ज्यादा दूरी तय की होगी, है कि नहीं? ऐसा ही होता, मेरा speed ज्यादा है तो मैं ज्यादा लंबा तो गया हूंगा, ठीक है। और दोनों सेम समय पर निकला है, एक निकला आपका 24 किलोमीटर, 24 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, और दूसरा का निकला 42 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, ठीक है। तो दोनों में देखिए कितने का मतलब गैप है, गैप कितने का है, तो आप बोलेंगे भैया देखिए इसमें अगर 18 दे दे तो 42 बन जाएगा, तो 18 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चला और ये 18 किलोमीटर दोनों में जो भी चला है इसने 18 किलोमीटर ज्यादा चला, तो ज्यादा कितना चल दिया, 18 किलोमीटर की रफ्तार ज्यादा चला है तो 18 किलोमीटर में 140 किलोमीटर चल दिया, ठीक है। तो अगर एक की मान निकालूं कि एक किलोमीटर भाई तुम कितना चले हो, तो 140 बटे कितना हो जाएगा 18, ये क्या हो गया घंटा हो गया, यानी कि 140 बटे 18 घंटा इन्होंने ज्यादा चला है, ठीक है। तब चाल बराबर क्या चाहिए, समय निकल गया कि समय कितना है भाई एक सौ चालीस बटे अठारह घंटा, ठीक है। अब चाल आपको पता है चाल कितना है, पहला चाल 24 है, दूसरा ये, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा छियासठ, छियासठ हो जाएगा छियासठ, और इंटू समय कितना लग रहा है एक सौ चालीस बटे अठारह लग रहा है, एक सौ चालीस बटे अठारह। अगर मैं इसको काटूं तो कैसे काटेंगे आप, आप बोलेंगे भैया ऐसे काट देते हैं, हम एक काम करते हैं छह या अठारह काट देते हैं, छह से चल जाएगा ये ग्यारह बार में, ठीक है, ग्यारह बार में चल जाएगा। इसको अगर गुना कर दिया जाए तो कितना बनेगा ग्यारह जीरो जीरो, ग्यारह चौके चौवालीस के चार, हाथ मेरा कितना चार, ग्यारह के ग्यारह चार पंद्रह, और बटा में कितना है तीन, तो तीन पचे देखिए पंद्रह गया, फिर चार बचेगा तो नहीं जाएगा, तीन एक के तीन, तीन तीन नौ, बस इतना ही कीजिए आपका आंसर सॉल्व। इतने से करने के और आंसर में टिक करके आ जाना है, उतना दिमाग खराब मत कीजिए। जब भी आपको इतना बड़ा नंबर देगा ना तो कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट कराएगा, ठीक है। तो दो तीन नंबर पहले का मिल जाए उसके बाद आपको सॉल्व करने का जरूरत नहीं। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, इतना किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है, ये किलोमीटर। उम्मीद है कि ये सवाल आप समझ गए होंगे। कुछ भी नहीं करना, दोनों का गैप को लेना है और जितना ज्यादा होगा उसको पूरे टोटल से डिवाइड कर देना। तो समय बराबर, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल होता है कि नहीं भैया, हमें तो समय भी निकालना। समय बराबर क्या होगा, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल होता है। तो दूरी इन्होंने कितना कवर किया, कवर किया 140 किलोमीटर एक्स्ट्रा कवर किया, अधिक अधिक, तो अधिक दोनों में चला कितना अधिक, अधिक 18 किलोमीटर चला है। तो हमें समय निकालना, समय बराबर दूरी बटे चाल, कितना दूरी एक सौ चालीस किलोमीटर, कितने की रफ्तार से, अठारह किलोमीटर की रफ्तार से, तो कितना घंटा लगेगा, एक सौ चालीस बटे एक सौ चालीस बटे आठ घंटे में कवर किया, ठीक है। अब हमें निकालना था दूरी, दूरी के लिए हमें समय चाहिए, इसीलिए तो हमने समय निकाला वहां से, ठीक है। उम्मीद है कि समझ गए। ये अगला सवाल उसी पर बेस्ड है, ठीक है, उसी पर बेस्ड है, देखिए, ठीक है। अब दूसरा सवाल देखिए जो हूबहू है, सवाल हूबहू है, सवाल को देखते हैं। देखिए कहता क्या है कि दो ट्रेन दो स्टेशन से एक ही समय पर शुरू होती है और क्रमशः चालीस किलोमीटर प्रति घंटा और पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक दूसरे की ओर बढ़ती है। जब वे मिलते हैं तो पता चलता है कि ट्रेन, ट्रेन ने दूसरी की तुलना में बीस किलोमीटर अधिक यात्रा की, ठीक है। पहले की रफ्तार दे रखा चालीस किलोमीटर प्रति घंटा और इधर से जा रही है, दूसरे की रफ्तार इधर से जो आने वाली है उसकी रफ्तार है पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। क्या किया, पता चला आने के बाद किसी ने बीस किलोमीटर ज्यादा चला है, तो हमें दूरी निकालना है, दूरी निकालना है, दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर चाल गुना समय होता है, चाल गुना समय होता है, चाल गुना समय, चाल गुना समय, तो समय तो मेरे पास है ही नहीं, तो समय हम कहां से निकालेंगे, ज्यादा कितना चला है बीस किलोमीटर, ज्यादा कितना चला है बीस किलोमीटर, कितना से, चालीस और पचास के बीच में अंतर कितना है पांच का, यानी कि पांच किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से समय बराबर क्या होता है मेरे भाई, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी कितना एक्स्ट्रा चला है बीस किलोमीटर प्रति घंटा, कितने की रफ्तार से, पांच की रफ्तार से, तो एक किलोमीटर प्रति घंटा के मान कितना होगा, तो ये मेरा नीचे आ जाएगा बीस बटा पांच, यानी कि चार घंटे का समय लगने वाला, कितना चार घंटे, चार घंटे, कितना चार घंटे, तो चाल मेरा कितना हो जाएगा चालीस पांच पचासी, पचासी इंटू समय कितने लग रहे हैं चार घंटे। अब इसको गुना कर दीजिए, चार पंचे बीस के शून्य हाथ पर दो चार अट्ठे बत्तीस और दो कितना होता है चौंतीस, तीन सौ चालीस मीटर आपका करेक्ट उत्तर बन जाएगा, तीन सौ चालीस मीटर, यानी कि बी नंबर यहाँ पर राइट उत्तर होने वाला है। उम्मीद है कि ये सवाल आप समझ गए होंगे, ठीक है। अगला सवाल सेम सवाल है, इस सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। उम्मीद है कि ये चीजें आप समझ गए होंगे, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और काफी सारे सवाल है जिसको मैं होमवर्क आपको देने वाला हूं। ये सवाल जो है इस सवाल का आंसर आप होमवर्क में देंगे, मतलब कमेंट बॉक्स में बताना है कितना होगा आंसर। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या है इसको बता देते हैं। देखिए कहता क्या है कि यदि 90 मीटर लंबी ट्रेन 220 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 20 सेकंड में पार करती है तो ट्रेन की चाल क्या है। ट्रेन की चाल क्या है, मतलब एक 90 मीटर की लंबी की कोई ट्रेन है, ठीक है, इसकी ये ट्रेन है, ये एक प्लेटफॉर्म है, दोनों की लंबाई प्राप्त है, इसका लंबाई 90 मीटर है और प्लेटफॉर्म की लंबाई 210 मीटर है, ठीक है। तो क्या पूछ रहा है हमें, पूछ रहा है कि चाल, तो चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर क्या होता है, चाल क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, दूरी बटे समय, दूरी बटे समय। तो दूरी क्या है, दूरी दोनों का लेना पड़ेगा, नब्बे मीटर और 210 मीटर, तो टोटल कितना हो गया 300 मीटर, 300 मीटर। और समय कितना लग रहा है मेरा भाई, समय लग रहा है 20 सेकंड, 20 सेकंड लग रहा है, 20 सेकंड लग रहा है, ठीक है, 20 सेकंड। तो 20 सेकंड को किसमें, किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है, तो सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा से बदलेंगे तो क्या अठारह बटे पांच से गुना नहीं करेंगे, बिल्कुल करना पड़ेगा। तो अठारह बटे मतलब मीटर, अब देखिए ये सेकंड हो गया, मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड को अगर किलोमीटर प्रति घंटा में आंसर किसमें चाहिए, किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बदल देते हैं तो अठारह बटे पांच से गुना करना पड़ेगा, अठारह बटे पांच से, ठीक है। तो ये सभी सभी चीजें जो है ये मीटर प्रति सेकंड नहीं होगा, अब किलोमीटर प्रति घंटा में बदल चुका है।
अब देखिए अब कैसे होगा, जीरो से जीरो यहाँ कट गया, दो से ये कट गया नौ बार में, ठीक है, पांच से ये कट गया छह बार में, तो छह नाम कितना हो गया, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार रह गया, ठीक है, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। यानी कि क्या पूछ रहा था, पूछ रहा था चाल क्या है, तो ट्रेन का चाल कितना है, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक किसी बात की समस्या दिक्कत हो तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में अंदर, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल ये सवाल है, इस सवाल का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि इतना और इतना से चल रही है, चालीस और पचास की चाल से चल रही है, यदि वो एक दिशा में चल रहे हैं तो वे कितने मिनट पर पार करेंगे। हमेशा याद रखिए आंसर आपका अंतिम में सेकंड में आएगा, सेकंड को अगर मिनट में बदलना है तो क्या करना पड़ता है, साठ से डिवाइड करना पड़ता है, ठीक है। इस, इस लॉजिक का इस्तेमाल करके आप बताएंगे, आंसर आपका सेकंड में आएगा, ठीक है, सेकंड में उसको सिर्फ साठ से डिवाइड करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। हर सवाल उसी पर है, कोई दिक्कत नहीं। ये सवाल देखिए, ये सवाल क्या है कि दो ट्रेन, एक ट्रेन 150 मीटर और दूसरी ट्रेन 175 मीटर लंबी, दो ट्रेन एक सौ पचासी मीटर और एक एक सौ पचहत्तर मीटर लंबी दो समांतर पटरियों पर क्रमशः 80 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की विपरीत दिशा में चल रही है, उन्हें एक दूसरे को पार करने में कितनी समय लगेंगे। उम्मीद है कि इस सवाल का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बता देंगे। सवाल देख लीजिए, आपके भलाई के लिए सवाल है, इसको बनाएंगे आपको बहुत अच्छा रहेगा, चीजें आप सीख पाएंगे ज्यादा। सवाल क्या कहता है कि दो ट्रेन एक सौ, एक सौ चौबीस मीटर और एक सौ सोलह मीटर लंबी अट्ठाईस और चौवालीस की रफ्तार से एक दूसरे की ओर चल रही है, मिलने के बाद उसका समय, इसका भी समय का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये सवाल डबल तो नहीं है भाई ना, एक सौ तेईस पच्चीस, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल वो सवाल जो आपसे पहले अभी बनाए थे ना, वो सवाल है कि एक दूसरे के बीच की लंबाई कितना है, बेंगलोर और चेन्नई, बेंगलोर चेन्नई के बीच की लंबाई कितना होगा, जो दे रहा था कि एक्स्ट्रा कुछ कूद जा रहा है, एक सौ अस्सी किलोमीटर एक्स्ट्रा जा रहा है, तो हमको बताना है कि इसका लंबाई कितना होगा। उम्मीद है इस सवाल का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, विश्वास कीजिए सवाल बताना ही भाई भलाई के लिए, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है कि विपरीत दिशाओं में यात्रा करने वाली इतना मीटर और इतना मीटर लंबी दो ट्रेन इतना सेकंड में एक दूसरे को पार करती है, तो उनकी प्रति घंटे, प्रति घंटे अनुमानित संयुक्त गति क्या होगा, ठीक है। गति निकालना है यानी कि चाल, तो चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर अगर मान लेते हैं कि चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी, दूरी बटे समय। ऐसा भी हो सकता है कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो दूरी तो दोनों का लेना है ना, चाल अगर आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं या समय बराबर ऐसे भी निकाल सकते हैं। समय बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे चाल होता है, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल। तो हम कोई दिक्कत नहीं, हम डायरेक्ट आप चाल बराबर फॉर्मूला लगाएंगे तो आ जाएगा, क्योंकि प्रति घंटे अनुमानित चाल गति पूछा है, गति का मतलब क्या होता है, चाल स्पीड ही पूछा है। तो विपरीत दिशा में यात्रा करने वाली इतना मीटर और इतना मीटर लंबा है, तो लंबा तो दोनों को जोड़ना पड़ेगा। तो दो सौ सत्तावन यहाँ पर कितना है मेरा भाई, यहाँ पर है दो सौ सत्तावन पॉइंट फाइव बटे में दो सौ सत्तावन, ये है दो सौ बहत्तर, दो सौ बहत्तर पॉइंट फाइव। इसको जोड़ेंगे तो पाँच पाँच दस का शून्य हाथ मेरा, एक सात दो नौ एक दस का शून्य हाथ मेरा, एक सात पाँच बारह तेरह का तीन हाथ मेरा, एक तीन दो तीन दो चार एक पाँच, यानी कि पाँच सौ तीस आ गया। कितना दूरी, पाँच सौ तीस मीटर, ठीक है। तो पाँच सौ तीस मीटर यहाँ पर रखने देते हैं, पाँच सौ तीस बटे में समय, समय कितना है वन फिफ्टी नाइन, मतलब वन फाइव पॉइंट नाइन है, और ये सेकंड में है, मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड को अगर किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगर बदलना है तो हमें अट्ठारह बटे पाँच से गुना करना पड़ता है, ये बातें आपको पता है। तो इसको क्या करेंगे, अट्ठारह बटे पाँच से गुना करेंगे। यहाँ पर देखिए दशमलव दिख रहा था, अगर नीचे है तो ऊपर चढ़ाना था, मतलब एक के बाद ज़ीरो लगा के हटा देते हैं। पाँच से ये चल जाएगा दो बार में, अगर मैं तीन से काटूं तो तीन सौ अठारह, तीन पचे पंद्रह, तीन तिया नौ, तिरपन तिरपन से इसको काटेंगे तो दस बार में, ठीक है। अब चीज़ें सॉल्व हो गई क्या? बिल्कुल। छह दिन बारह बारह धाम कितना हो जाएगा? एक सौ बीस, एक सौ बीस क्या आ गया है? किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार आ गया आपका ये करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आप इसका भी फॉर्मूला का इस्तेमाल कर सकते थे, इसका भी कर सकते थे, दोनों से एक ही आंसर आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो हमें डायरेक्ट पता है कि गति बराबर क्या होता है, गति बराबर हो जाता है आपका चाल बराबर दूरी बटे समय। गति और चाल दोनों एक ही चीज है, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल क्या कहता है कि एक रेल, एक रेलगाड़ी 80 किलोमीटर प्रति घंटा की एक समान चाल से चल रही है तो 30 मिनट में कितनी दूरी तय करेगी? दूरी, तो दूरी बराबर क्या होता है आपको पता है, अभी कितनी बार बताई कि दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। क्या होता है? चाल गुना समय होता है मेरे भाई, चाल गुना समय, ठीक है। तो चाल मेरा कितना है, चाल बोलेंगे 80 किलोमीटर प्रति घंटा, 80 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अब आप बोलेंगे 30 मिनट, आंसर किसमें, किलोमीटर प्रति, किलोमीटर में चाहिए, 30 मिनट में है, मिनट में है तो मिनट में एक घंटे में बदल देंगे तो बटा 60 हो जाएगा, कोई दिक्कत, ठीक है। घंटा से तो घंटा से घंटा मेरा कट जाएगा, यहाँ पर 30 दूने 60 हो जाएगा, दो से इसको काटेंगे तो 40 बार में, यानी कि क्या कितना दूर होगा, 40 किलोमीटर दूर होगा, ठीक है। दूरी कितना होगा, 40 किलोमीटर। ये ए नंबर करेक्ट उत्तर आपसे यहाँ पर मांग रहा था, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है, शायद ये सवाल आप बना लेंगे। एक ट्रेन की लंबाई 150 मीटर और तीन सेकंड में ये ट्रेन एक समान दिशा में दो किलोमीटर प्रति दो किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा कर रहे हैं। एक व्यक्ति को एक व्यक्ति को पार करती है तो ट्रेन की गति क्या है? देखिए देखिए इस सवाल में क्या है, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से बना लेंगे आप, ठीक है। एक ट्रेन है जिसकी लंबाई है डेढ़ सौ, ठीक है, एक ट्रेन है जिसकी लंबाई है डेढ़ सौ मीटर, एक बात तो यहाँ क्लियर है, डेढ़ सौ मीटर है। तीन सेकंड में ये ट्रेन के समान दिशा में दो किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा कर रहे व्यक्ति को पार करती है, यानी कि एक व्यक्ति यहाँ पर खड़ा है जो दो किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से चल रहा है मेरा भाई, ठीक है, समान दिशा में, मतलब ट्रेन भी इधर जा रही है तो इधर भी ये भी इधर जा रही है, ठीक है, यही बात है, इधर जा रही है, तो इसकी लंबाई का जरूरत हमें पड़ेगा नहीं, ठीक है। ये ट्रेन के समान दो किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से जा रहा है, समय दिया है तीन सेकंड, इसको पार करने में इसको तीन सेकंड का समय लग रहा है, ठीक है। तो सवाल यही पूछ रहा है कि ट्रेन की गति क्या है, ट्रेन की गति निकालना है इस बार, ठीक है, ट्रेन की गति। तो अगर मैं इस प्रकार से निकालूं कि समय बराबर क्या होता है, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, समय बराबर चाल होता है, या तो हम डायरेक्ट लगा लीजिए आप, ये चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी, दूरी बटे समय हो जाएगा, दूरी बटे समय हो जाएगा, ठीक है, ऐसे भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप दोनों तरीके से निकाल सकते हैं। तो चाल देखिए, चाल यहाँ पर क्या होगा, ट्रेन का चाल हमें नहीं पता तो ट्रेन का चाल हम एक्स ले लेंगे, ठीक है, चाल ट्रेन का चाल नहीं पता, ट्रेन का चाल एक्स, अब मैन का चाल दो है, तो दोनों सेम डायरेक्शन में भाग रहा तो क्या होगा, एक्स माइनस टू होगा कि नहीं होगा, दोनों आपस में घट जाएगा, तो चाल मेरा क्या होगा, सापेक्ष गति एक्स माइनस टू हो गया। अब दूरी कितना है, डेढ़ सौ मीटर, तो डेढ़ सौ लगा दीजिए, और समय कितना है, डेढ़ सौ मीटर है, ठीक है, डेढ़ सौ मीटर है, समय कितना लगेगा, तीन सेकंड, तीन सेकंड सिर्फ सेकंड। अब मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलना है तो अठारह बटे पांच से आपको गुना करना पड़ेगा, तो यहाँ से अठारह बटे पांच से हम गुना भी कर देते हैं, ठीक है, तीन से ये छह बार में चला जाएगा, पांच से तीन बार में तीस, छह तिया अठारह, छह तिया अठारह यानी कि एक सौ अस्सी, तो एक्स माइनस टू बराबर कितना हो गया, एक सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा में आ जाएगा क्या, बिल्कुल आ जाएगा।
हाँ ठीक है, तो x बराबर क्या होगा, x मेरा क्या आ रहा है, इसका स्पीड आ रहा है, ट्रेन का स्पीड, ठीक है, तो 180 और इधर माइनस का दो उधर चल जाएगा तो प्लस, यानी कि x बराबर एक सौ बिरासी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार रही होगी, ठीक है, एक सौ बिरासी किलोमीटर प्रति घंटा, ये वाला करेक्ट उत्तर। ये बात समझ में आ गया। हमें ट्रेन का रफ्तार नहीं दिया था तो ट्रेन का रफ्तार हमने एक्स मान लिया, आदमी का रफ्तार था दो किलोमीटर प्रति घंटा, दोनों सेम डायरेक्शन में भाग रहा है, तो दोनों जब सेम डायरेक्शन में भाग रहा था आपस में गति क्या होगा, माइनस हो जाएगा, तो एक्स माइनस टू कर दिए, बात खत्म है। तो उम्मीद करें ये चीजें आप समझ पाए होंगे। आखिरी सवाल, एक सवाल और बचता है, तो यहाँ पर ये सवाल है और इस सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में इसका भी बताना है, क्योंकि पहला बार जो सवाल हमने छोड़ दिया था वो ये सवाल है, इसमें पुल की लंबाई बताना है कि कितना होगा, ठीक है, पुल की लंबाई। तो पहले ट्रेन की लंबाई जो भी है उसको लिखिएगा, पुल की लंबाई को आप एक्स मान लेंगे, बाकी जो ट्रेन की गति है उसको यहां रखेंगे और बाकी जो समय दिया होगा वो भी यहां पर दिया होगा। सिर्फ इसको सॉल्व करके इसका आंसर एक्स का मान जो भी आएगा वो आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। इतना हमने आपको हिंट दे दिया। तो उम्मीद कर रहे हैं आज की क्लास आप समझ पाए होंगे। तो आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।